Good morning students, welcome to JK Toppers. तो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, which of the following tourist places also known as mini Kashmir. ठीक है, तो कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पे एक टूरिस्ट प्लेस भी है, ठीक है, और उसको क्या कहा जाता है, मिनी कश्मीर भी कहा जाता है। तो सही आंसर क्या है हमारा इसमें, सही आंसर क्या है, that is Bhaderwah is the right answer. ठीक है, next is, uh, origin of the name Patnitop is a distortion of the original name of Patan da Talab refers to as. ठीक है, ओरिजिन कहाँ से होता है, Patnitop is the distortion of the, इसका ओरिजिनल नाम क्या था, पतन दा तालाब। ठीक है, तो रेफर किसको किया है, ये क्या है, ये एक पॉन्ड्स ऑफ the princess है, पॉन्ड्स ऑफ फ्रेश वाटर है, पॉन्ड्स ऑफ माउंटेन है, या पॉन्ड ऑफ फ्लावर्स है। सो पॉन्ड क्या होता है, तालाब। ठीक है, तो सही आंसर क्या है हमारा इसमें, सही आंसर है पॉन्ड ऑफ द प्रिंसेस। ठीक है, next is which of the following tourist places is known as city of lamas. ठीक है, अब इनमें से कौन सी ऐसी टूरिस्ट प्लेस है जहाँ पे टूरिस्ट ज़्यादा जाते हैं और जिसको किस नाम से भी जाना जाता है, यानी कि सिटी ऑफ लामास। तो सही आंसर क्या है इसका, ए पार्ट is ले। ठीक है, ले के नाम से भी जाना जाता है किसको, सिटी ऑफ लामास को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Next question is which of the following lakes is the largest of the high altitudes lake in the trans Himalayan biographic biogeographic region entirely within India. ठीक है, इनमें से कौन सी लेक है जो लार्जेस्ट लेक है और हाई अल्टीट्यूड लेक भी है, किसमें, ट्रांस हिमालयन बायोजियोग्राफिकल रीजन में। ठीक है, तो इंडिया में कहाँ पे है, कौन सी लेक है, सही आंसर क्या है हमारा, दैट is a part. ठीक है, त्सो मोरीरी लेक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the fort located on a hill in the vicinity of Rajouri town. ठीक है, ये फोर्ट कहाँ पे है, कौन से हिल पे है, कंस्ट्रक्टेड बाय, जिसका कंस्ट्रक्टेड लगा था मुगल एम्पीरियर जहांगीर ने करवाया था। ठीक है, तो वो कौन सा फोर्ट है जो रजौरी टाउन में आता है, तो सही आंसर कौन सा है हमारा, डी पार्ट is Dandidhara fort है। ये कहाँ पे है, इन्होंने पहले भी बताया ये क्वेश्चन रजौरी में है। ठीक है, रजौरी टाउन में आता है और कंस्ट्रक्टेड किसने करवाया था, ये मुगल एम्पीरियर जहांगीर ने। ठीक है, काफ़ी सारे क्वेश्चन एक क्वेश्चन से ही बन जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the monasteries are one of the main attractions of Leh, which of the following is the biggest among them. ठीक है, इसमें से कौन सी बहुत ही बड़ी मोनेस्ट्रीज है, ठीक है, तो सही आंसर क्या है हमारा, हेमिस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following place is also known as meadow of flowers. ठीक है, इनमें से कौन सी ऐसी प्लेस है, जगह है जिसको किस नाम से भी जाना जाता है, मिडो ऑफ फ्लावर। ठीक है, तो किस नाम से जाना जाता है, तो वो कौन सी जगह है, वो है डी इज गुलमार्ग। ठीक है, कौन सी है, गुलमार्ग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Which of the following treaties prohibits reservoir storage of water one major river of Jammu and Kashmir. ठीक है, इनमें से कौन सी ऐसी ट्रीटीज़ है, ठीक है, जो क्या है, एक स्टोरेज करती है किसको, वाटर को, और वो कौन सी रिवर है जम्मू कश्मीर की, कौन सी ट्रीटी में आती है, वो आती है B part is Indus water treaty. कौन सी ट्रीटी है, Indus water treaty. Next question is in which of the following districts of Jammu and Kashmir the first wind power project. ठीक है, एक क्वेश्चन तो यहाँ से ही बन जाता है कि इनमें से कौन सी डिस्ट्रिक्ट है जो जम्मू एंड कश्मीर की क्या है, first wind power project of UT, ठीक है, will be installed होगी by the Jammu and Kashmir energy development department में। ठीक है, तो सही आंसर क्या है इसका, दैट is B part, यानी कि रियासी में क्या है, फर्स्ट विंड पावर प्रोजेक्ट होगा यूटी, ये इंस्टॉल्ड करेंगे। ठीक है, किसके द्वारा, जम्मू एंड कश्मीर, कौन से डिपार्टमेंट, एनर्जी डेवलपमेंट डिपार्टमेंट। ठीक है, next question is which of the following was the first hydro electric plant in the erstwhile state of Jammu and Kashmir. इनमें से कौन सी फर्स्ट, यानी कि फर्स्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट है, ठीक है, जो कहाँ पे, state of Jammu and Kashmir में है। ठीक है, तो फर्स्ट इलेक्ट्रिक प्लांट बताना है हमें, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट कौन सा है, तो सही आंसर क्या है, ए पार्ट is मोहरा क्या है, एक फर्स्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट है। ठीक है, next is the estimated hydro power potential of Jammu and Kashmir. तो कितना एस्टिमेट है इसका हाइड्रो पावर पोटेंशियल का, सो सही आंसर is कितना है, 20,000। ठीक है, next is who elected the most revolutionary land reforms land to tiller in the history of India. ठीक है, हिस्ट्री की है ये इंडिया की, ठीक है, यानी कि एक इतिहास है। ठीक है, तो ये किसने इलेक्ट किया था मोस्ट रेवोल्यूशनरी किस पे, लैंड रिफॉर्म्स, यानी कि लैंड टू तिलार, तो किसने किया था ये, ये किया था हमारा शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने। ठीक है, next is Which among the following is known as rice bowl of Kashmir? सबको पता है ये क्वेश्चन का आंसर, साथ साथ में आप मेरे आंसर लगाते जाइए, ठीक है। तो को, किसको कहते हैं राइस बाउल ऑफ कश्मीर? इनमें से किसको कहा जाता है? गंदेरबाल को, कुलगाम को, बांडीपुरा को या शोपियान को? तो किसको कहा जाता है? कुलगाम को। ये क्या कहा जाता है? राइस बाउल ऑफ कश्मीर। किस नाम से जाना जाता है इसको? राइस बाउल ऑफ कश्मीर, ठीक है। Next is which of the following district of Jammu and Kashmir is called the Anand of Kashmir या दूधा कुल ऑफ कश्मीर? ठीक है, इनमें से कौन सी ऐसी डिस्ट्रिक्ट है जिसको किस नाम से मतलब क्या कहा जाता है? आनंद ऑफ कश्मीर एंड या दूधा कुल ऑफ कश्मीर, ठीक है। तो कौन सी वो डिस्ट्रिक्ट है? वो है पुलवामा, ठीक है। Next is Purmandal Mela is celebrated on the occasion of, ठीक है, जो परमंडल मेला है वो कब सेलिब्रेट किया जाता है, कौन से ओकेशन पे सेलिब्रेट किया जाता है? महाशिवरात्रि पे, बैसाखी पे, लोहड़ी पे या ईद उल जुहा में? तो कब किया जाता है? ये किया जाता है महाशिवरात्रि। तो तब क्या किया जाता है? परमंडल में मेला एक सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। Next is Jiri Mela and annual fair held in Jammu during October November symbolize, ठीक है। तो जो जीड़ी मेला है, ठीक है, वो एनुअल में जो ये हेल्ड किया जाता है कहाँ पे? जम्मू में, ड्यूरिंग कब? अक्टूबर और नवंबर में। तो उसका सिंबलाइज क्या है? कोरेज, ऑनेस्टी या कंपेशन या ऑल ऑफ the above. तो सही आंसर क्या है? D is all of the above, ठीक है। Next is which of the following festival is celebrated as start of new year of the Vikrami Samvat, ठीक है, इनमें से कौन सा ऐसा फेस्टिवल है जो सेलिब्रेट करते हैं स्टार्ट ऑफ न्यू ईयर, जब न्यू ईयर स्टार्ट होता है, ठीक है, यानी कि विक्रमी संवत, ठीक है। तो क्या आता है? दुर्गा अष्टमी, रामनवमी, बैसाखी या नवरोज़। तो क्या आता है? सही आंसर है हमारे पास बैसाखी, जब एक न्यू ईयर स्टार्ट होता है, ठीक है, तो कब, तब क्या होता है, एक फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है जिसका नाम क्या है? Baisakhi. Next is which of the following festival marks the culmination of the cold season. Cold season में कौन सा फेस्टिवल मार्क आता है, यानी कि कौन सा फेस्टिवल आता है वो भी कोल्ड सीजन में। सो राइट आंसर is क्या आता है? लोहड़ी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following is a part of Ramsar site that is wetland management sites in Jammu and Kashmir, ठीक है, इनमें से कौन सा ऐसा पार्ट है जो रामसर साइट का आता है, that is wetland management sites भी आती है इन यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। तो सही आंसर क्या है हमारा?
सही आंसर क्या है? सही आंसर है हमारा डी पार्ट, यानी कि ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। तो सो मोरीरी इन लद्दाख भी आता है, होकसर, ठीक है, होकरसर इन कश्मीर भी आता है, सुरुईसर मानसर इन जम्मू भी आता है वेटलैंड मैनेजमेंट साइट्स में, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर की। Next is Laul lyric is the typical verse form that was popularised by, ठीक है, तो ये किसके द्वारा पॉपुलराइज किया जाता है? Laul lyric is the typical verse है, ठीक है, तो किसके द्वारा? सही आंसर है हमारा Habba Khatoon is B part right answer, ठीक है। नेक्स्ट इज, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे हम। Who built Amira Kadal and Shergarhi fort on the river Jhelum in Srinagar, ठीक है, तो ये किसने बनवाया था ये वाला, ये रिवर कौन सा? अमीरा कदल एंड शेरगारही, ठीक है, फोर्ट ऑन दी रिवर के साइड में है ये, ठीक है, रिवर के ऊपर है, झेलम इन श्रीनगर में, ठीक है। तो किसने बनवाया था ये? सही आंसर is Aamir Khan जवान शेर ने, ठीक है। Next is which of the following is considered to be the largest national park in India, ठीक है, इनमें से कौन सा ऐसा लार्जेस्ट नेशनल पार्क है इंडिया का, ठीक है, तो ऑप्शन is Hemis, Dachigam, Kishtwar या सलीम अली, ठीक है। तो सही आंसर क्या है हमारा? A part is Hemis national park in in largest, ठीक है, लार्जेस्ट पार्क है। Next is Dachigam national park is the most famous for, ठीक है, काफ़ी बार पेपर में आ चुके हैं कि डैचीगाम जो नेशनल पार्क है ये किस चीज़ के लिए मोस्ट फेमस है। सो सही आंसर क्या है हमारा? हैंगुल, ठीक है। Next is the fabric of the pashmina shawl is extracted from which of the following, ठीक है, तो कौन सा फैब्रिक लगता है किसमें, जो हम, जो ये कश्मीरी जो है पश्मीना शॉल जब बनाते हैं, ठीक है, तो कौन सा ये फैब्रिक यूज़ करते हैं, शीप का, याक का, कील गोट का या कैमल का, तो किसका यूज़ करते हैं? सही आंसर है हमारे पास सी पार्ट, यानी कि कैल गोट का ये क्या करते हैं, एक फैब्रिक यूज़ करते हैं, ठीक है। Next is which of the following rulers introduce the carpet industry into the valley, ठीक है, इनमें से कौन सा ऐसा रूलर है जिन्होंने जिन्होंने इंट्रोड्यूस किया है किसको, कारपेट इंडस्ट्री को इनटू दी वादियाँ, ठीक है, किसके बीच में, वादियों के बीच में एक कारपेट इंटरेस्ट, इंडस्ट्री को इंट्रोड्यूस किया है। तो कौन थे वो, कौन से रूलर थे, अकबर, हरि सिंह, जैनुल आबिदीन या प्रताप सिंह। तो वो थे हमारे एक रूलर कौन से थे वो, उसका सही आंसर है जैन उल अबीदीन, ठीक है। इन्होंने क्या किया था, एक कारपेट इंडस्ट्री को इंट्रोड्यूस किया था किसके बीच, वादियों के बीच। Next is Hiuen Tsang Chinese traveller visited the valley during the reign of which dynasty. तो कौन सी डायनेस्टी से ये रीजन थे, मतलब बिलोंग करते थे, जो ह्यून त्सेंग थे, जिन्होंने फर्स्ट टाइम इन्होंने क्या किया था, एक, एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि ये एक क्या थे, क्या थे ये एक फर्स्ट, ठीक है, फर्स्ट ये थे जो ह्यून त्सांग थे, ठीक है, इन्होंने क्या किया था, चाइना से ट्रैवल किया था, कहाँ से, कश्मीर तक, ठीक है। तो कौन थे ये, यहाँ पे इन्होंने क्वेश्चन पूछा ड्यूरिंग the reason of, कौन सी डायनेस्टी से थे, मौर्य, गुप्ताज, कर, कारकोटा या मुगल। सो डायनेस्टी कौन सी थी इनकी, कौन सी dynasty, Karkota is the right answer. Next question is the earliest known text of Kashmir which describes origin of the valley, the rites and worship practiced by the people of Kashmir is, ठीक है, जो अर्लीस्ट जिनको जाना जाता था टेक्स्ट, टेक्स्ट ऑफ कश्मीर, ठीक है, तो कौन से ये ओरिजिन ऑफ वैली से थे, राइट्स क्या था और ये किसको पूछते थे, ठीक है, पीपल ऑफ कौन से, कश्मीर के, ठीक है। सो सही आंसर क्या है हमारा, सही आंसर is नीलम पुराना, ठीक है। Next is the Raja Tarangini by Kalhana, ठीक है, जिन्होंने जो लिखी थी किसने, कल्हाना ने, is written in which of the following language. तो कौन सी लैंग्वेज यूज़ की थी उस राज तरंगिनी बुक में, तो पर्शियन, संस्कृत, लोकल डायलेक्ट या उर्दू। तो सही क्या है हमारा right answer is B part, यानी कि संस्कृत लैंग्वेज में लिखा गया था। Next is which of the following was the first Neolithic site to be discovered in Kashmir, ठीक है, तो कश्मीर की तरफ से अगर देखा जाए तो फर्स्ट नियोलिथिक साइट्स कौन सी डिस्कवर्ड की थी, इनमें से कौन सी डिस्कवर्ड की थी, वाज the first, ठीक है। तो सही आंसर क्या है इसका, ए पार्ट, यानी कि बुर्जा होम, ठीक है। Last question is the famous king who founded the old city of Pandrethan at short distance from modern Srinagar was, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दीजिए कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो मैं देखूंगी कि आप मेरे साथ साथ, अगर मैं आपके लिए वीडियोस ला रही हूँ तो आप रेगुलर मेरी क्लास अटेंड कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, कितना प्रिपरेशन आपकी हुई है, ठीक है। तो वन थर्टी वन क्वेश्चन हमारा जो है, the fourth Buddhist council was held at Kashmir during the reign of, ठीक है। तो फोर्थ बुद्धिस्ट कौन था काउंसिल के टाइम, कौन हेल्ड था, ठीक है, कश्मीर ड्यूरिंग किसके रीजन के। सो ऑप्शन है हमारे पास अशोका, कनिष्का, दामोदरा या जालुका। तो कौन था सही आंसर जो है हमारे पास, that is Kanishka is the right answer, ठीक है। Next is Next question क्या है हमारे पास? Which of the following queen dominated the historical scene of Kashmir for almost 50 years? ठीक है, इनमें से कौन सी ऐसी क्वीन थी जो डोमिनेट की थी the historical scene of Kashmir? ठीक है, ऑलमोस्ट कितनी देर के लिए? 50 इयर्स के लिए। सो, जो राइट आंसर है हमारा that is a part, यानी कि दीदा जो थी क्वीन थी। ठीक है, जो डोमिनेट की थी हिस्टोरिकल सीन ऑफ कश्मीर। ठीक है, next is which of the following built the first wooden bridge at Srinagar known even now at Zaina Kadal? ठीक है, जिसको किस नाम से भी जाना जाता है? श्रीनगर में जो वुडन का एक ब्रिज है जिसको किस नाम से जाना जाता है? जैना कडल। ठीक है, तो ये किसने बनाया था पहला वुडन ब्रिज, पहला लकड़ी का जो पुल था वो किसने बनाया था? तो ऑप्शन कौन सा है हमारे पास? Zainul Abidin is the right answer. ठीक है, इसने क्या किया था? फर्स्ट एक वुडन ब्रिज बनाया था जो कि श्रीनगर में था और उसको किस से भी जाना जाता था, किस नाम से? जैना कडल से। Next question is the first Afghan governor of Kashmir is. ठीक है, तो first Afghan governor of Kashmir कौन था? अब्दुल्ला खान, अब्दुल हसन या सुखजीवन या अजीम खान? तो जो सही आंसर है वो हमारे पास that is a Abdul Khan हमारे क्या थे? First Afghan governor of Kashmir के थे। ठीक है, next question is Raja Tarangini was translated into English by. ठीक है, जो राजा तरंगिनी थी, वैसे तो इसकी जो लैंग्वेज थी वो कौन सी थी, कौन सी लैंग्वेज में ये लिखी थी? ये लिखी थी हमारी संस्कृत में। ठीक है, और इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किसने किया था? That is a stand ने। ठीक है, ए स्टेन ने क्या किया था, इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था, किसको? राजा तरंगिनी को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the only Indian ruler to have extended the frontiers of India to their natural boundary was. ठीक है, ओनली जो इंडियन रूलर थे उनके पास क्या था? एक्सटेंडेड था एक फ्रंटायर्स ऑफ इंडिया। ठीक है, सो नेचुरल बाउंड्री, बाउंड्री कौन सी थी? गुलाब सिंह, रणवीर सिंह, प्रताप सिंह या हरि सिंह? तो जो सही आंसर है हमारे पास that is a part, यानी कि गुलाब सिंह। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following ruler reconquered Gilgit at the principality was permanently annexed to Jammu and Kashmir? इनमें से कौन से रूलर थे? वो रूलर थे हमारे रणबीर सिंह।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। साथ साथ में मेरे आप कमेंट बॉक्स में आंसर मुझे नहीं बताते हैं, ना कि अपना स्कोर बताते हैं। मैंने आपको कितनी बार बोला है कि ये हमारी रिवीजन चल रही है, ठीक है, तो साथ ही साथ मुझे ज़रूर आंसर अपना गेस बताते जाइए कि आपका आंसर क्या है, यानी कि आप सही प्रिपरेशन कर रहे हो नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो ये सब मुझे आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। जबकि अभी आपने देखा कि पीईटी और पीएसटी की डेट आउट कर दी है, ठीक है, जेकेपी पुलिस ने, तो उसी के जैसे ही वो फिजिकल टेस्ट कंप्लीट होता है then उसके बाद रिटर्न हमारा हो जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following Dogra ruler led the foundation of a sound system of administration in Jammu and Kashmir, ठीक है। तो इनमें से कौन है डोगरा रूलर? जो सही आंसर है हमारा क्या है, दैट इज बी पार्ट, यानी कि गुलाब सिंह, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, अरेंज देम क्रोनोलॉजिकली, ठीक है, हमें इसको अरेंज करना है, पहले कौन था, ठीक है। तो जो हमारे पास सही आंसर निकल के आया है that is A part one four two three, यानी कि पहले Gulab Singh, then Ranbir Singh, then Pratap Singh and last is Hari Singh, ठीक है। Next question is which of the following is also known as sale deed of Kashmir. इनमें से कौन सा ऐसा नाम है, ठीक है, जिसको किस नाम से भी जाना जाता है, सेल डीड ऑफ कश्मीर, ठीक है। तो सही आंसर क्या है हमारा, ट्रीटी ऑफ अमृतसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following is considered to be the founder of Srinagar, ठीक है, इनमें से कौन सा ऐसा फाउंडर जो श्रीनगर का है। सो सही आंसर जो है हमारे पास दैट इज ए पार्ट, कौन है ये, प्रेवरसीना, ठीक है। Next is Gitru a popular dance song of the Jammu region is performed at the occasion of feast, festival and marriage by, ठीक है। तो जो गीतरू है ये किसका एक पॉपुलर डांस है, सॉन्ग है ये एक, ठीक है, जम्मू रीजन का, जिस पे परफॉर्म करते हैं हर फीस्ट पे भी, फेस्टिवल में भी और मैरिज में भी। तो ये क्या है, डोगरा पहाड़ी का सॉन्ग है, डोगरा राजपूत हैं, या बोथ ए एंड बी या नन ऑफ दीज। तो सबको पता है राइट आंसर क्या है इसमें, दैट इज डोगरा पहाड़ी लोग गीतरू को पॉपुलर डांस मानते हैं, ठीक है। Next question is which of the following musical instrument was introduced by Zain ul Abidin in Kashmir from Turkestan, ठीक है, इनमें से कौन सा ऐसा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जिन्होंने इंट्रोड्यूस किया था, किसने इंट्रोड्यूस किया था, बाय ज़ैन उल अबीदीन ने, ठीक है।
तो कौन सा इंस्ट्रूमेंट है? शनाई, रबाब, सीरत या तूती? तो जो सही आंसर है वो है बी पार्ट is रबाब। ठीक है, next question is the most favoured musical instrument of Kashmir is santoor. San means hundred, ठीक है, संतूर है, ठीक है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट एक कश्मीर का। तो सैन का मतलब क्या है? हंड्रेड, एंड तूर का मतलब क्या है? Strings. In which of the following language, ठीक है, तो ये कौन सी लैंग्वेज है? संस्कृत, पर्शियन, अरबिक या देवनागरी? तो ये है कौन सी लैंग्वेज? That is Persian. ठीक है, next is the world famous pashmina wool obtained from Kel goat is reared by which of the following tribal groups. ठीक है, ये कौन सा ग्रुप है जिस जो वर्ल्ड का फेमस क्या करते हैं ये पश्मीना का, ठीक है, पश्मीना जो होते हैं ना, पश्मीना के शॉल वगैरह, ठीक है, ये एक वूल है ऑब्टेन की है कौन सी गोट से, कौन सी गोट से वैसे पश्मीना के शॉल बनते हैं? That is कैल गोट। ठीक है, एक ये रेयर्ड है, तो कौन से ट्राइबल ग्रुप है? बकरवाल है, चंगपास है, मोन है या बाल्टी है? तो जो सही आंसर है बाल्टी। जो सही आंसर क्या है हमारे पास? That is B part, Changpas. ठीक है, next question is which of the following is responsible for foundation of modern education system in Kashmir through western modernisation and rejection of local tradition. ठीक है, इनमें से कौन सा ऐसा है जो रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए? Foundation of modern education system के लिए इन कश्मीर में, थ्रू किसके? Western modernisation and rejection of local traditions. ठीक है, तो जो सही आंसर है हमारे पास that is Tyndale बिस्कोय। ठीक है, next question is the Jammu and Kashmir state board of school education was establish कब हुआ था, कौन से साल में हुआ था Jammu and Kashmir state board? So right answer is C part, यानी कि 1975 में। Next question is which of the following district of Jammu and Kashmir has the highest literacy rate. ठीक है, तो जम्मू एंड कश्मीर में अगर देखा जाए तो हाईएस्ट लिटरेसी कहाँ, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? लेह, जम्मू, सांबा या करगिल? तो ज़्यादा population literacy, high literacy rate is Jammu में है। Next question is which of the following district has the lowest literacy rate in Jammu and Kashmir. अब हाईएस्ट तो हमने पढ़ लिया जम्मू में है, ठीक है, अब लोएस्ट कहाँ पे है? लोएस्ट है रामबन में। ठीक है, next is which of the following golf course was design and laid out by Robert Trent Jones. ठीक है, इनमें से कौन है वो? सो राइट आंसर जो है हमारा that is B part, Royal Spring golf course Srinagar में। ठीक है, Next is which of the following rivers provide ample opportunity for adventure sports like river rafting. ठीक है, इनमें से कौन सी ऐसी रिवर है जो हमें क्या प्रोवाइड करती है, एम्पल अपॉर्चुनिटी किसके लिए, एडवेंचर स्पोर्ट्स के लिए, लाइक रिवर राफ्टिंग। ठीक है, सो, सो जो सही आंसर है हमारे पास that is all of the above, Indus, Zanskar और लिडर। ठीक है, next question is the indigenous script of Kashmiri literature which goes back to six century is known as. ठीक है, किस नाम से जाना जाता है इसको, जो गोज सिक्स सेंचुरी से पहले। ठीक है, सो, सो जो सही आंसर है हमारे पास that is Sharda. ठीक है, नेक्स्ट is श्रद्धा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, which of the following poets is known as the father of Kashmiri ghazal. कौन है कश्मीरी गज़ल के तो फादर, तो वो हैं हमारे जो हैं Rasool Mir is the right answer. Next question is which of the following was the first winner of Sahitya Akademi award for Kashmiri language. तो किसने ये जीता था first winner, that is Zinda Kaul is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट is, next question जो है हमारे पास 55 क्वेश्चन नहीं है यहाँ पे, बट चलो 56 क्वेश्चन करते हैं हम। Dogra script was introduced by which ruler. तो कौन थे वो रूलर जिन्होंने डोगरा स्क्रिप्ट इंट्रोड्यूस की थी, वो थे हमारे Raja Shakti Karan is the right answer. Next is the chinar trees were imported by Mughals from which country. ठीक है, चिनार ट्रीज जो इम्पोर्ट हुआ था, ठीक है, मुगलों के द्वारा, फ्रॉम कौन सी कंट्री से, पर्शियन, यूएसए, रशिया या इंडोनेशिया। तो ये सही आंसर है हमारा पर्शिया यानी कि ईरान। ठीक है, next is when was treaty of Amritsar sign. सबको पता है ये क्वेश्चन, इट्स इजी क्वेश्चन, हर पेपर में क्वेश्चन ये पूछा जाता है, यानी कि मार्च 16 1846 में ट्रीटी ऑफ अमृतसर साइन किया था। ठीक है, नेक्स्ट is who build ये शंकराचार्य टेम्पल। तो ये किसने बनाया है, इसका आंसर आप मुझे दीजिए कि ये किसने बनाया है ये टेम्पल। ठीक है, तो next is the last question जो है हमारा, in seventh century who installed an idol Vaishno Devi temple. ठीक है, सेवन्थ सेंचुरी में ये किसने इंस्टॉल किया था आइडल वैष्णो देवी टेम्पल, तो ये जो किया था सही आंसर राजा सूरज देव ने। ठीक है, तो ये थे आज के हमारे क्वेश्चन। अभी कुछ सीरीज चलेंगी हमारी, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अपने स्कोर मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आप कितने इस who was the last Hindu ruler of Kashmir. ठीक है, तो लास्ट हिंदू रूलर कौन है, हिंदू यानी कि हिंदू बताना हमें कश्मीर से। सो उदयन देव, सूरज देव, गोघर देव या अजय देव। ठीक है, हमें मैंने पहले ही बोला कि हम सिर्फ रिवाइज कर रहे हैं। ठीक है, तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर सही कौन सा है हमारा, A part, that is Udayan Dev. ठीक है, Next question की ओर चलते हैं। What was the ancient name of Wular Lake? ठीक है, तो वुलर लेक का एंशंट नेम क्या है? जल्दी से जल्दी मुझे आंसर बताइए। तो जो सही आंसर है वो है हमारा सी पार्ट, यानी कि Mahapadma is the ancient name of Wular Lake. Next is the famous Hari Parbat fort also known as Kohi Mehran was built by. ठीक है, तो फेमस जो है क्या है, हरी पर्वत फोर्ट है जो, उसको किस नाम से भी जाना जाता है? कोहिया मेहरान। ठीक है, तो किसने बनाया था ये? ये बनाया था हमारे अटा मोहम्मद खान ने। ठीक है, this is the right answer. Next question is the name of the Afghan ruler who issued the coin in the name of Sheikh Nooruddin Reshi was. ठीक है, जो नेम है अफगान रूलर का, ये किसने इशू किया था ये कॉइन जिसपे शेख नूरुद्दीन है ऋषि? सो सही आंसर जो इसका है वो क्या है? That is B part, यानी कि Ata Mohammad Khan. This is the right answer. Next is who was the author of the book Gulab Nama. ठीक है, इसका ऑथर कौन है? गुलाब नामा की जो बुक है तो वो है हमारे यानी कि Diwan Kripa Ram is the author of the book. Book name क्या है हमारा? Gulab Nama. Next question is, next question की चलेंगे। A Muslim ruler of Kashmir who was buried in Patna was. ठीक है, मुस्लिम रूलर था कश्मीर से जो जला था, ठीक है, तो पटना से था वो, तो वो कौन थे? वो हमारे सही आंसर जो है ए पार्ट यूसुफ शाह चक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? Who is the writer of famous book valley of Kashmir. ठीक है, जो ये बुक है वैली ऑफ कश्मीर, सो इसके राइटर कौन थे? जो सही आंसर क्या है हमारे पास? That is D part sir Walter Lawrence. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, under supervision of which British commissioner the first land revenue settlement of the state was completed. ठीक है, तो ऑप्शन है हमारे पास sir Walter Lawrence, sir Albert D'Souza या पैटर जॉन या सर डेविड डिक्सन। तो जो सही आंसर है हमारे पास that is sir Walter Lawrence. Next है हमारे पास the word Kashmir comes from two Sanskrit word, two Sanskrit words का एंड शमीरा, which means क्या मतलब है इसका? तो इसका मतलब है water and dry up. Next question is the first and last Sadr Riyasat of Jammu and Kashmir state from 17 November 1952 to 9 April 1965 was. ठीक है, फर्स्ट एंड लास्ट सदर रियासत।
Option is doctor Karan Singh, Hari Singh, Bhagwan Shah या नन ऑफ these. तो right answer is doctor Karan Singh. Next question है, who was the chief queen of Udayan Dev? ठीक है, तो चीफ क्वीन कौन थी? ऑप्शन है हमारे पास रूपमती, मुंजोलता, कोता रानी, रानी या सुनीता देवी। तो जो सही आंसर है हमारे पास that is C part Kota Rani. ठीक है, ये थी chief queen. Next is the king of Ladakh who established paper mill and the art of hand printing was. ठीक है, जो किंग है लद्दाख के, इन्होंने क्या एस्टेब्लिश किया था? पेपर मिल, ठीक है, और आर्ट ऑफ हैंड राइटिंग। ठीक है, तो कौन थे लद्दाख के king? That is B part Nyima Namgyal. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, who among the following national park is also known as ten villages? ठीक है, तो इनमें से कौन से हैं? ऑप्शन इज गुलमार्ग, ओवेरा, डाचीगाम या सलीम अली। तो सही आंसर है हमारे पास सी पार्ट यानी कि डाचीगाम। ठीक है, next is the dancer reciting song in Persian came to be known as. Option is Sufiana, Hafiza, Geetru या जबरो। तो जो सही आंसर है हमारे पास बी पार्ट is Hafiz साज। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, margs is the another name given to. इसका एक और नाम क्या है? तो इसका एक और जो नाम है वो है अल्पाइन पेस्चर्स। ठीक है, next is Baglihar dam power project is on the river. तो कौन सी रिवर पर है Baglihar dam? That is A part Chenab. Next is which district of Jammu and Kashmir is known as the city of temple? तो किसको कहा जाता है? D is the Jammu. Next question हमारे पास, where is national airport in Jammu situated? तो कहाँ पे है ये? पत्नी टॉप में है, सतवारी में है, कोकरनाग में है या डाकसुम में है? तो ये है हमारा जम्मू में, कहाँ पे है national airport? Satwari. Next question है, the biggest village in Jammu and Kashmir is. Jammu and Kashmir का बिगेस्ट विलेज कौन सा है? ऑप्शन है आर एस पुरा, अरनाइया, पलोड़ा या नगरोटा।
तो कौन सा है विलेज? ये है हमारा अरनाइया, ठीक है, ये बिगेस्ट विलेज है जम्मू एंड कश्मीर का। Next is Bagh Bahu is located on the banks of which river in Jammu? सबको पता है इस क्वेश्चन का आंसर कि कहाँ पे है, कौन सी रिवर पे है, सो तवी रिवर पे, ठीक है। Next is which lake of Jammu and Kashmir is the deepest in the country? ठीक है, कंट्री में बताना है हमें कौन सी डीपेस्ट लेक है, सुरुइसर, मनसाबल लेक, सनासर या नन ऑफ these. तो डीपेस्ट ले, लेक कौन सी है? मनसाबल लेक, ठीक है। Next is two island Sona Lank and Ropa Lank lie within which lake? तो कहाँ से ये लाई करती हैं, कौन सी लेक है ये? मनसाबल लेक या निगिन लेक, डल लेक या मानसर लेक? तो जो सही आंसर है हमारे पास that is C part, यानी कि डल लेक, ठीक है। Two island that is Sona Lank and Ropa Lank. Next is who is the writer of poem Gati Gash? तो कौन है इसके राइटर? मोहम्मद गैमी, परमानंद, रसूल मीर या अब्दुल रहमान राही? तो D part is the right answer, यानी कि अब्दुल रह, अब्दुल रहमान राही। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the last prime minister as well as the first chief minister of the Jammu and Kashmir state was, ठीक है, लास्ट और हमें लास्ट प्राइम मिनिस्टर बताना है और फर्स्ट चीफ मिनिस्टर बताना है कौन थे। ऑप्शन है हमारे पास मिस्टर कासिम, शेख मोहम्मद अब्दुल्ला, बख्शी गुलाम मोहम्मद या जी एम सादिक। तो D part is the right answer. Next question is the first general election of the J and K legislative assembly were held in. तो कब हुए थे ये फर्स्ट जनरल इलेक्शन? ऑप्शन हमारे पास 1957, 1958, 59 या 60। तो सही आंसर है जो हमारा that is 1957 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what was the name of the commission who recommended the creation of new 8 district in Jammu and Kashmir? ठीक है, ऑप्शन is कौन सी कमीशन है, मीर कमीशन है, वजीर कमीशन है, साहे कमीशन है या शाह कमीशन है? तो वो है वजीर कमीशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, an important trust founded by Maharaja Gulab Singh was. Option is Gulshan trust, Seva trust, Dharmarth Dharmarth trust या नारायण ट्रस्ट। तो C is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, where is Jammu and Kashmir first thermal power project located? तो कौन सी जगह पे है ये, कहाँ पे है?
कालाकोट, जैनाकोट, हंदवारा या ले। तो ये है कहाँ पे? कालाकोट में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which mountain range is famous as the roof of the world? Option is Zanskar range, Karakoram range, Shivalik range. तो जो हमारे पास सही आंसर है that is Karakoram range है, ठीक है, ये फेमस है roof of the world. Next is the last question है हमारा है, which of the following pass joins Poonch and the Uri sector? इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे बताइएगा। ऑप्शन हमारे पास बारामूला पास, हाजीपीर पास, बनिहाल पास या नुब्रा पास, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा मुझे आप कमेंट बॉक्स में। The Neelam river is also known as, ठीक है, जो नीलम रिवर है उसको और क्या कहा जाता है, यानी कि किशन गंगा, डाबा, चिनाब या झेलम, ठीक है, जो नीलम रिवर है। तो सही आंसर जो इसका है वो क्या है, सही आंसर क्या होगा, जल्दी से जल्दी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, क्योंकि तभी तो मैं आपका स्कोर जान पाऊँगी कि आप कितने प्रिपरेशन कर रहे हो, ठीक है। तो जो सही आंसर है हमारा that is Kishan Ganga, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following is the deepest lake in Kashmir? जो डीपेस्ट लेक है कश्मीर में, कौन सी लेक है इनमें से, मानसर, निगन, डल या मनसाबल? तो कौन सी है? That is D part, Manasbal lake जो है वो डीपेस्ट लेक है कश्मीर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following trees are not found on grown throughout the valley? ठीक है, इनमें से कौन सा ऐसा ट्री है जो अभी तक नहीं ग्रो, मतलब ग्रोन नहीं हुआ है थ्रू आउट दी वादियों में, ठीक है। वैली क्या होती है? वादियाँ, ठीक है। सो ऑप्शन हमारे पास है देवदार, पाइन या शीशाम, शीशाम या वॉलनट। तो जो सही आंसर है हमारे पास that is C part, यानी कि शीशाम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, in which year Dachigam was declared as a national park? जो डाचीगाम नेशनल पार्क है ये कब डिक्लेयर हुआ था नेशनल पार्क में, ठीक है। तो कब हुआ था? ऑप्शन हमारे पास 1981 में, 1982 में, 1991 में या 1992 में।
तो कब हुआ था ये declare? That is A option is right answer, यानी कि 1981 में ये डाचीगाम डिक्लेयर्ड हुआ था नेशनल पार्क में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, which national park is the only habitat of the Ladakhi urial. ठीक है, इनमें से नेशनल पार्क कौन सा है सिर्फ ओनली हैबिटेट। ठीक है, so option is Kishtwar national park, Hemis national park जो कि लद्दाख में है, Kazinag national park, Dachigam national park. तो सही आंसर क्या है हमारा? That is B part. मैंने बताया ना लद्दाखी बताना इन्होंने, ठीक है, पूछा है तो इसलिए Hemis national park. Next question is which national park was founded to the protect the snow leopard. ठीक है, इनमें से हमें नेशनल पार्क बताना है जहाँ पे क्या है, एक प्रोटेक्ट करते हैं किसको, स्नो लेपर्ड को। तो कौन सा है ऑप्शन हमारे पास? Dachigam national park, Kishtwar national park, Hemis national park या इनमें से कोई भी नहीं। सही आंसर है जो हेमिस नेशनल पार्क जो कि लद्दाख में है, मैंने बताया आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which is the longest tunnel of Jammu and Kashmir. सबको पता होगा इस क्वेश्चन का आंसर कि लॉन्गेस्ट टनल कौन सा है जम्मू एंड कश्मीर का। ऑप्शन है हमारे पास Jawahar tunnel, Chenani Nashri tunnel, Nandini tunnel या none of these. B is the right answer, Chenani Nashri tunnel जो है वो एक लॉन्गेस्ट टनल है जम्मू एंड कश्मीर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, जो चनैनी नशहरी जो टनल है वो कहाँ से लाइज होता है, कौन से माउंटेन से आता है? शिवालिक रेंज है, पीर पंजाल रेंज है, कराकोरम रेंज या ज़ंस्कर रेंज। तो जो सही आंसर है हमारे पास that is a part, यानी कि शिवालिक रेंज से क्या होता है, लाइज होता है। ठीक है, next is which one of the following valleys start at the base of Zojila pass. ठीक है, इनमें से कौन सा ऐसी वैली है जो जोजिला पास से स्टार्ट होती है? ऑप्शन is Araku, Barak, Dras या हीराकुंड। तो जो सही आंसर है हमारा that is D, C part, Dras. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, who among the following invaded Kashmir in on 24 October 1947? Option is Indian Rajput, tribal Pathans, Sherpas या सिंध ब्राह्मण्स। तो जो सही आंसर है हमारे पास that is B, यानी कि ट्राइबल पठान्स।
तो वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा ये बच्चों तक पहुंचाइए, ठीक है, ताकि और भी बच्चे इसको पढ़ सकें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।